हेलो फ्रेंड्स, कैसी हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए, आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ अपना नया घर। और ये अभी एम्प्टी हाउस है और ये मतलब कि आप देख पा रहे होंगे कि कितना गंदा है। मैं और पिछले सारे वीडियो में बोलती आ रही थी कि मेरा घर बहुत गंदा है, बहुत गंदा है, लेकिन आप सभी बहुत ज़्यादा, आप सभी के कमेंट आ रहे थे कि दी अपना घर दिखाइए अंदर से। तो मैंने सोचा कि चलिए मैं दिखाई देती हूँ अपना घर। तो आप यहाँ देख लीजिए कि मेरा घर कितना गंदा है अभी और बहुत काम हुआ है। और जो घिसाई होती है पुट्टी, उसकी घिसाई की सारी गंदगी यहीं पर है। और अभी तो आप खुद ही देख लीजिए, मैं क्या ही बोलूँ। तो इसी वजह से मैं सोच रही थी ना कि जब ये पूरा अच्छे से साफ़ हो जाएगा उस टाइम मैं आप सभी के साथ ये शेयर करती ये वीडियो। तो खैर वो टाइम आ गया है। इसी वीडियो में आपको पूरा एम्प्टी हाउस दिखेगा। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, पूरा जो घर है वो आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो आप सभी को ज़रा सा भी अच्छा लगेगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। फर्स्ट टाइम मैं अपनी यूट्यूब फैमिली के साथ अपना नया घर शेयर करने जा रही हूँ। और आज ये Finally आप सभी का इंतज़ार ख़त्म हो गया है। और मैं भी काफ़ी दिनों से इंतज़ार कर रही थी कि कब मैं आपको अपना घर दिखाऊं, तो आज वो दिन आ गया है। तो सबसे पहले ये कुछ दिन पहले की वीडियो थी, जब स्टील की रेलिंग नहीं लगी थी, हम बहुत जल्दबाजी में ही काम करवाए थे। तो उस टाइम मैं पहले आई थी एक बार। और यहाँ पर देखिए पूरे घर को मैं अभी मुझसे जितना हो पाता है उतना मैं साफ़ करके चली जाऊंगी। लेकिन मैंने इस दिन थोड़ा सा ही वीडियो शूट किया था और ना मैं पूरा वाइट वाइट हो गई थी, कपड़े भी गंदे हो गए थे। तो फिर मैंने वो वीडियो से मतलब बनाया ही नहीं। मैंने कहा कि अब मैं आपको फिर नेक्स्ट डे जब साफ, जब मैं धोऊंगी, जब आ, मतलब कि पूजा वगैरह जिस दिन होगा उस दिन मैं आप सभी के साथ शेयर करूंगी। लेकिन आप सभी के इतने ज़्यादा कमेंट्स और इतना ज़्यादा आप सभी का भर भर के प्यार मिल रहा है मुझे, तो मैं रुक ही नहीं पाई आप सभी को बिना दिखाएं। तो फ्रेंड्स, और अब तो आपको हर रोज़ मेरे नए घर के ही वीडियोज़ मिलेंगे, क्योंकि अब जैसे कि अगर गृह प्रवेश होगा तो उसके बाद मैं यहीं पे शिफ्ट हो जाऊंगी, तो आपको यहीं के वीडियो मिलेंगे। तो बहुत दिनों से आप वेट कर रहे थे और उसके लिए आप सभी को तहे दिल से धन्यवाद कि आप सब मुझसे मुझे इतना प्यार दे रहे हो और इतना आप सभी का आशीर्वाद रहा। आप सभी की ब्लेसिंग के बिना ये सब बिल्कुल इम्पॉसिबल था। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये किचन है मेरा। तो किचन का वीडियो मैं पूरा नहीं शूट कर पाई थी, इसलिए थोड़ा सा मैं इसमें रुक गई। और मतलब कि मैं ना प्रॉपर मेरे मुझे टाइम ही नहीं मिला कि मैं बहुत अच्छे से ये वीडियो बनाऊं। लेकिन फिर भी जो बना है, जो मेरे मोबाइल में जितना है उतना मैं आप सभी को दिखा रही हूँ। और फ्रेंड्स देखिए, जैसे कि आप सबको पता है कि मेरा जो ये घर है वो ज़्यादा चौड़ाई नहीं है इसकी, लंबाई में ही था ये प्लॉट। और आप सभी इसका साइज़ पूछ रहे थे तो इसकी चौड़ाई साढ़े पंद्रह फीट है मात्र और इसकी लंबाई जो है वो साठ है। तो पूरा नौ सौ स्क्वायर फीट का मेरा घर है। और
तुमको यहाँ पे घुस के टंकी साफ करना है,
हाँ ठीक।
ठीक है ना? साफ करेगा ना?
आधा टंकी पानी है तो खाली कर देगी।
कितना टंकी? हाँ तो अभी खाली होगा ना? नहीं है ज़्यादा पानी। चल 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 जल्दी काम करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये ना यहाँ पे वाइट वाइट लगा हुआ है, इसको ये पॉलिश से ही हटेगा। तो जब अभी टाइम नहीं था इसीलिए अभी हम लोग ये काम रोक दिए। अब ये देखिए वाइट वाइट ही हो जा रहा है। तो ये जो लगवाए हैं ना वही करेंगे ये वाला काम। और अभी बस मैं मुझे धोना है, तो वही मैं झाड़ू वगैरह देख रही हूँ। मेरे हस्बैंड चले गए किसी काम से। अभी मुझे अभी मुझे सिर्फ घर को धोना है और छुड़ाना नहीं है, जितना छुड़ाना था छूट गया। अब मैं यहाँ पर आ जाऊँगी, फिर धीरे धीरे सारी चीज़ें साफ़ सफाई होती ही रहेगी, क्योंकि अब साफ़ तो करना ही है जब यहाँ पे रहेंगे तो। लेकिन पहले मैं इस पूरे घर को धो कर निकल जाती हूँ, क्योंकि आज है पूजा और जब भी कुछ काम होता है तो मतलब धोना बहुत ज़्यादा अच्छा होता है और घर को साफ़ सुथरा, क्योंकि अब इसी वजह से और मेरे पास टाइम नहीं है।
साफ़ सफ़ाई कर रही है। कुर्सी हटाइए ना वहाँ से।
हाँ।
तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैं लग गई हूँ अपने घर की घर को धोने के लिए। और ये देखिए, ये मेरे बाथरूम का जो बे ये था बेसिन, तो उसको उसमें भी धूल लगी हुई थी, तो मैंने सोचा कि इसे भी मैं लगे हाथ धो देती हूँ। और बाथरूम और जो चीज़ आपको इस वीडियो में दिखेगी ना वो चीज़ आपको दिख जाएगी। मैंने प्रॉपर ऐसे सूट नहीं किया था क्योंकि मेरे पास बहुत कम टाइम था। आज ही मेरे घर का गृह प्रवेश है और आज मैं सुबह ही आ गई थी यहाँ पे, सो कर ही उठ के और आ गई थी। मैं साढ़े पाँच बजे उठी, छः बजे निकल गई थी अपने घर से। और अभी मैं यहाँ पर धो धा कर फिर अपने घर जाऊंगी। और मेरे हस्बैंड सुबह से वो अपना काम कर रहे हैं, क्योंकि आप सबको पता है कि आ, मतलब गृह प्रवेश होता है तो बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, जैसे कि पूजा की सामग्री को इकट्ठा करना और और भी कुछ कुछ चीज़ें थी, तो वो अपना काम कर ही रहे थे सुबह से। और मुझे बस ये घर धोकर फिर जो हमें पूजा की पूजा की चीज़ें हैं वो फिर हम लोग यहाँ पे ले आएंगे। तो।
ऐसा होगा कि फिर पंडित जी आ जाएंगे, दस ग्यारह बजे का टाइम था उन्होंने दिया था, तो फिर पंडित जी आ जाएंगे और जो ठाकुर जी होते हैं वो आ जाएंगे, तो वो पूजा की तैयारी अपना करेंगे। फिर मैं अपने घर चली जाऊंगी, तो फिर यहाँ का काम ख़त्म हो जाएगा। और जितना हुआ जैसे हुआ, हमने जितना हद तक काम करवाया है, वैसे तो अभी मेरे घर में बहुत काम बाकी है, यहाँ पे छोटे मोटे और भी काम हैं, लेकिन वो ना अब हम लोग नहीं करवाएंगे क्योंकि अब हम लोग परेशान हो चुके हैं, थक चुके हैं। अब जैसे कि वहाँ से काम कराना यहाँ पर आ जाकर बहुत दिक्कत होती है। और मैं जो बोलती हूँ ना, तो मतलब मेरा जो मन था वो नहीं होता है, और मेरे हस्बैंड ही ये घर बनाए हैं। और आप सबके कमेंट आ रहे थे कि आपके हस्बैंड बहुत अच्छा घर बनाए, तो हाँ फ्रेंड्स, कुछ कुछ चीज़ें बस मैंने पसंद की है, बाकी टोटल चीज़ इन्होंने सामने खड़े होकर घर बनाना बहुत, मतलब कि इतने दिनों से हम लोग परेशान हैं, हमारा काम भी ऐसे रुक रुक के हुआ है। और सारी चीज़ों को देना, वैसे तो मिस्त्री काम करते हैं, लेकिन सारी चीज़ों को देना लाना सब मेरे हस्बैंड ही करते हैं, और जिनका घर बनता है वही लोग करते हैं। तो इसीलिए मैं इनको ना ज़्यादा बोलती नहीं हूँ, इनसे मैं ज़्यादा बहस नहीं करती हूँ, क्योंकि आप सबको पता ही है कि मैं मुझे कितना मतलब मैं कितना स्ट्रगल की हूँ इस घर को बनाने के लिए। और इस घर को मतलब कि मेरा सपना है, आप सभी को पता है। और Finally मेरा सपना ये पूरा हो गया, मेरा घर बन गया। और बस आज मेरा घर गृह प्रवेश हो हो गया है। और जब ये वीडियो जाएगी तब तक मेरे घर का गृह प्रवेश हो चुका है और बहुत अच्छे से हुआ। आप सभी के आशीर्वाद से, आप सब मेरे घर बनने के पीछे आप सब इतन आप सबको इतना खुशी है ना कि लग मतलब मेरा घर बना है लेकिन खुश आप लोग हैं, और आपकी खुशी देखकर ना मेरे आँख मतलब मेरा गला भर जाता है और मैं बहुत इमोशनल हो जाती हूँ कि आप सब मुझसे इतना प्यार करते हैं। और फ्रेंड्स, जैसा है जो है, मैं आप सभी के साथ फ़र्स्ट टाइम अपना घर, नया घर शेयर कर रही हूँ, तो आप सब मुझे प्यार दीजिएगा। और हाँ, जो जो चीज़ें आपको लगती है कि यहाँ पे मिस्टेक हुई है, यहाँ पे मिस्टेक हुई है, वो सब आप बोल दीजिएगा, क्योंकि मुझे पता है हमें भी, क्योंकि हम सब लोग फ़र्स्ट टाइम घर बनाते हैं और हमें इतना एक्सपीरियंस भी नहीं हुआ है कि हम लोग यहाँ जाके देखें, हमारी उतनी उम्र भी नहीं है, उतना अनुभव नहीं है, तो हमें जितना समझ में था, जितना हमें समझ में आया, उतना हम लोग अपना हंड्रेड परसेंट दिए, लेकिन कोई हंड्रेड परसेंट दे नहीं पाता है, कोई परफेक्ट नहीं होता है। इसी तरह हमारे यहाँ पर सौ गलती हुई, चाहे टाइल्स सेलेक्ट मतलब टाइल्स सिलेक्शन में, या फिर घर बनाने में, या फिर जो ये इस घर का नक्शा है उसको सिलेक्ट करने में हुई है। तो अब जो हुआ सो हो गया, अब पछताने से कोई फ़ायदा नहीं, लेकिन हाँ एक एक्सपीरियंस होता है घर बनाने का, वो हमें मिल गया। और अब कभी ऐसा होता है तो हम ये गलती दोबारा नहीं दोहराएंगे। और फ्रेंड्स, आप सब देखिएगा, ये घर देख रहे होंगे तो ये मेरा जो अभी मैं साफ़ कर रही हूँ ना, ये मेरा बेडरूम है और इसमें हम लोग कुछ ऐसा टाइल लगवाए हैं और ये सारे टाइल्स वगैरह सब कुछ मेरे हस्बैंड ने पसंद किया है। और जो बाथरूम का टाइल था वो मैंने पसंद किया है, दोनों बाथरूम का टाइल मैंने पसंद किया है जाकर। और जो भी ये सब थे, कोई कोई मुझे वीडियो कॉलिंग में ये दिखाते थे और मैं भी इनको इनको जो पसंद आता था मैं मुझे भी वो ठीक ही लगता था। और बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है कि लगने के बाद वो चीज़ें अच्छी नहीं लगती है और कुछ ऐसी चीज़ें होती है जो लगने के बाद बहुत अच्छी लगती है। तो घर बनने के बाद हमें समझ में आता है। और फ्रेंड्स, जो मेरा ये गैलरी है और जो मेरा हॉल है उसमें एक एक ही टाइल लगा हुआ है। और आप सब मुझे अपनी मन की बात ज़रूर मुझे बताइएगा, चाहे अच्छा हो चाहे बुरा हो, मुझे बुरा नहीं लगेगा। और फ्रेंड्स, ये दो रूम है मेरे इस घर में। एक फर्स्ट वाला रूम जो मैं धोई वो मेरे बच्चों का रूम है और उसकी टाइल अलग है, मेरे वाले बेडरूम की टाइल अलग है और हॉल और गैलरी की एक ही टाइल है ग्रे कलर की। तो अब जो हो गया सो हो गया। और आप सभी के कमेंट मुझे पता है कि आने वाले कि आपने एक ही टाइल क्यों नहीं सिलेक्ट किया, तो मतलब मेरे हस्बैंड ये ऐसा बनाए हैं घर और हमें बाद में ये सब गलती करके पता चला, लेकिन जो है सो हो गया। और हाँ, दरवाज़ा जो इस घर में पूरा लगा हुआ है, दरवाज़ा मैं पसंद करने के लिए गई थी, तो अब आपको मैंने पहले भी शेयर किया था और आप सभी के बहुत ज़्यादा प्यार मिला, बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिला कि दरवाज़ा अच्छा है और सिंपल में है, पर मुझे भी वो ठीक लगता है। और देखिए फ्रेंड्स, आपसे बातें कर कर के और देखिए मैंने अपना घर भी आप सभी को दिखा दिया और यहाँ पे पूरा घर भी मैंने धो दिया। और मैं बहुत जल्दबाजी में काम कर रही हूँ क्योंकि आज ये घर धुलेगा, उसके बाद फिर घर नहीं धुलेगा और फिर सिर्फ पोछा ही लगेगा, घर नहीं धुलेगा। क्योंकि जब सामान आ जाएगा फर्नीचर वगैरह तो घर टाइल वाला घर है तो पोछा लगाने से ही साफ़ हो जाता है, घर धोने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, मैं घर आ जाती हूँ, फिर मैं सीढ़ियों को भी धो दी कि अब पता नहीं कभी मौका मिलेगा कि नहीं धोने का, तो इसीलिए मैंने सीढ़ियों को धोआ और मैं बहुत ज़्यादा थक गई थी। मतलब थक इसलिए गई थी क्योंकि आना जाना मुझे बहुत प्रॉब्लम हो रहा था, तो इसी वजह से। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, अब मैं घर में आ गई हूँ और अभी मैं सभी बच्चों को नहला दूँगी, तीनों को। और आदित्य आसी तो खुद ही नहा लेते हैं, अयांश को नहलाऊँगी, खुद नहाऊँगी। और ये कुछ यहाँ पे बर्तन थे, कढ़ाई एक थी जिसमें पूड़ियाँ बनेगी और एक बड़ा सा बर्तन था जिसमें सब्जी बनेगा। तो नहाने से पहले मैंने इसे धो दिया है क्योंकि इसे ना मेरे हस्बैंड लेकर चले जाएंगे। उसके बाद अब देखिए फ्रेंड्स, मैं नहा धो के अब जा रही हूँ नए घर पर और वहीं पर मैं रेडी हो जाऊंगी। और कुछ सामान है पीछे ऑटो में, उसे भी हम लोग लेकर जा रहे हैं। तो फ्रेंड्स, यहीं तक थी आज की मेरी वीडियो। उम्मीद करती हूँ आप सभी को अच्छी लगेगी। अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। हम फिर मिलेंगे अच्छे से नए वीडियो के साथ। Bye bye.